Hi friends, good morning and welcome back my channel educationalrkpoint. स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने चैनल में एंड उम्मीद करती हूँ कि आज का दिन आपका मंगलमय जाए, और नहीं भी मंगलमय जाए तो आप बनाने की कोशिश करें, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। चलिए आइए बिना समय बर्बाद किए आपकी करंट अफेयर तैयार है आपका। देखिए फ्रेंड्स, मैं एक दिन का करंट अफेयर नहीं बना पाई, इसके लिए I am so sorry. Actually मेरा एग्जाम था इसलिए मैं उसमें बिजी थी, और लेकिन आज से आपको जो है सो वो मिलेगा और मैं पुराने वाली वीडियो भी आपको प्रोवाइड कर दूंगी। चलिए ठीक है, किस बैंक ने बैंक ऑन व्हील्स की सुविधा शुरू की है? तो दोस्तों बैंक ऑन व्हील्स, तो ये इंडियन ओवरसीज बैंक ने ये जो है सो सुविधा प्रदान की है। और दोस्तों जो है सो ये पहली है तमिलनाडु, ये तीन देशों में है तमिलनाडु, ठीक है, दूसरी है आंध्र प्रदेश और तीसरा है केरल। इन तीनों देशों में शुरू हुआ है। और दोस्तों इंडियन ओवरसीज बैंक है, तो मैं आपको बता दूं कि इंडियन ओवरसीज बैंक की स्थापना 10 फरवरी 1937 को हुई थी दोस्तों, 10, और इसके फाउंडर है MCTM Chidambaram Chettiar, ठीक है। और ये इंडियन ओवरसीज बैंक का हेडक्वार्टर है चेन्नई तमिलनाडु, और CEO है कर्णम शेखर। और इंडियन ओवरसीज जो है सो, और ये कर्णम शेखर 10 अप्रैल 2019 से जो है सो इनकी जो है सो इनका कार्यकाल शुरू हुआ है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे है, भारतीय रिजर्व बैंक RBI ने आम आदमी को राहत देते हुए RTGS real time gross settlement के जरिए पैसा भेजने का समय कितना घंटा बढ़ा दिया है? और मुझे आप बता सकते हैं कि पहले कितने घंटे का था? तो पहले ये सुबह 9 बजे से लेकर 4:30 बजे तक था, लेकिन अब इसका टाइम यानी कि 1.5 घंटा यानी कि 6 बजे तक कर दिया गया है, ताकि सुविधा। और मुझे और ये RTGS आई है तो RTGS का मैं आपको फुल फॉर्म बता दूं, क्योंकि एग्जाम में हर बार ये क्वेश्चन आते हैं, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। और आपसे ये भी पूछा जाता है कि RTGS में मिनिमम कितना पैसा जो है सो ट्रांसफर किया जाता है, तो 2 लाख, और अधिकतम की कोई सीमा नहीं होती। इसी के तौर पर आपको एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, NEFT, national electronic fund transfer, जो इसकी न्यूनतम और अधिकतम सीमा कुछ भी नहीं होती है। विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस कब मनाया गया? तो ये 28 मई को मनाया गया। इंडो फ्रेंच नौसेना अभ्यास का दूसरा भाग वरुण 19.2 किस देश में संपन्न हुआ है? तो जिबूती में ये संपन्न हुआ है। और जिबूती बता सकते हैं कि मुझे किस देश के? तो जिबूती जो है सो अफ्रीका के अंदर जो देश है वो देश आता है जिबूती। और दोस्तों जो है सो भारत की पहली ट्री एम्बुलेंस का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो मैं आपको ये बता दूं, ये नई न्यूज है, चेन्नई में हुई है। निम्नलिखित में से किसने 2019 विश्व वास्तुकला समाचार यानी कि वर्ल्ड आर्किटेक्चर न्यूज वैन पुरस्कार प्रवेश किया? तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। और ताजमहल आपको पता ही होगा कि दिल्ली में है, चार मीनार हैदराबाद, बाकी सब आपको पता ही होगा।
किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री तिनसुलता ने हाल ही में निधन हो गया है? वो किस देश के थे? थाईलैंड के थे। मलावी के राष्ट्रपति के रूप में किन्हें चुना गया है? तो पीटर मुथारिका को मलावी के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने आधिकारिक तौर पर किस गतिविधि के वो विकार के रूप में चिन्हित किया गया? तो अत्यधिक गेमिंग, यानी कि ये भी बहुत बड़ा विकार है जिसके कारण बच्चों को होने वाले नुकसान से हम सभी वाकिफ हैं। प्रथम यूएन हैबिटेट असेंबली के कार्यकारी बोर्ड में किस राष्ट्र को चुना गया है? तो वो दोस्तों वो है भारत। भारत राष्ट्र को चुना गया है। वीर सावरकर जयंती पूरे भारत में किस दिन मनाई गई? तो ये 28 मई को पूरे भारत में मनाया गया है। किस देश के चांसलर सेबेस्टियन कुर्ज ने संसद में अपना विश्वास मत खो दिया था? तो ये ऑस्ट्रिया के राजधानी आपको पता होगा वियना। और दोस्तों मैं आपको एक बता दूं कि भारत में भी एक ऐसे राष्ट्रपति, एक ऐसे प्रधानमंत्री जिन्होंने अपना विश्वास मत खो दिया था। क्या आप मुझे उस वो प्रधानमंत्री का नेम कमेंट करके बता सकते हैं? चलिए इस सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन है। भारतीय वायुसेना की 3 महिला अधिकारियों ने किस हेलीकॉप्टर को उड़ाकर देश की पहली ऑल वुमेन क्रू बन गई है? तो वो Mi-17V5 जो है सो इसको उड़ाकर उन्होंने जो है सो पहली ऑल वुमेन क्रू बन गई है। और दोस्तों एक बात मैं बता दूं तो the dolphin nose पर्वत चोटी किस राज्य में स्थित है? यह तमिलनाडु के है और यहाँ पे नीलगिरी जैन जो पहाड़ियाँ हैं उसके पास है। The dolphin nose कहने का मतलब है कि इसका जो आकार होता है वो बिल्कुल डॉल्फिन की नोज की आकार की तरह होता है, इसलिए ये ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है सो एग्जाम में यूनिक यूनिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। उम्मीद करती हूँ कि आज का दिन आपका मंगलमय जाए।